Rajasthan में 4588 पदों के लिए 2 जुलाई को कांस्टेबल भर्ती परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, जिसमें प्रदेश भर के 1,72,000 कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन करवाया है। लेकिन Rajasthan में लागू हुई नेटबंदी और हिंदू संगठनों के बंद की वजह से भर्ती परीक्षा में शामिल होने वाले कैंडिडेट अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे। ऐसे में भर्ती परीक्षा में शामिल होने वाले कैंडिडेट 1 जुलाई से शुरू होने वाली फ्री सफर की सेवा का फायदा नहीं उठा पाएंगे। दरअसल Rajasthan में प्रतियोगी परीक्षाओं के दौरान कैंडिडेट अपना एडमिट कार्ड दिखाकर Rajasthan रोडवेज की बसों में फ्री में सफर कर सकते हैं, लेकिन Rajasthan में पिछले 2 दिन से नेटबंदी लागू है। ऐसे में कैंडिडेट अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे, ये उनके लिए सबसे बड़ी चुनौती है और इसी का सामना इस वक्त तमाम जो अभ्यर्थी हैं वो कर रहे हैं। वहीं ई मित्र और साइबर कैफे भी हिंदू संगठनों के Rajasthan बंद के आह्वान के बाद आज पूरी तरह से बंद है। इसका खामियाजा आम छात्रों को उठाना पड़ रहा है। 2 बार रद्द करने के बाद अब 2 जुलाई को प्रदेश के 25 जिलों में 28 केंद्रों पर भर्ती परीक्षा आयोजित की जाएगी। इस परीक्षा में करीब 1.75 लाख अभ्यर्थी शामिल हो रहे हैं।